गेहूं बीज के लिए अधिकतम नमी की मात्रा कितनी है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं 9 से 10 परसेंट, ऑप्शन नंबर बी है 10 से 11 परसेंट, ऑप्शन नंबर सी है 11 से 12 परसेंट, ऑप्शन नंबर डी है 12 से 13 परसेंट। तो आपका यहाँ पर दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो ऑप्शन नंबर सी है करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि 11 से 12 परसेंट। गेहूँ बीज के लिए अधिकतम नमी की मात्रा जो है 11 से 12 परसेंट होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टू है, सरसों के दाने में तेल का प्रतिशत कितना होता है? आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं 15 से 20 परसेंट, पच्चीस से 30 परसेंट, या फिर 35 से 38 परसेंट, या फिर 40 से 44 परसेंट। तो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो यहाँ पर जो है आपका option number C correct answer हो जाएगा, 35 से 38 परसेंट। सरसों के दाने में तेल का जो प्रतिशत मात्रा होती है 35 से 38 परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थ्री है, सोयाबीन है। ऑप्शन आपके दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है तिलहनी फसल है, ऑप्शन नंबर बी है दलहनी फसल है, ऑप्शन नंबर सी है तिलहनी और दलहनी फसल है, या फिर खाद्यान्न फसल है। तो आपका करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर दोस्तों आपका जो है option number C correct answer हो जाएगा, तिलहनी और दलहनी फसल। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर फोर है, वायुमंडल में आयतन के आधार पर नाइट्रोजन की मात्रा है। तो आपके यहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है zero point zero zero three percent, option number B है twenty point ninety five percent, option number C है sixty eight point fifty three percent, option number D है seventy eight point zero nine percent. तो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? और दोस्तों आप लोग जो है कमेंट में हमें करेक्ट आंसर भी बताते रहिएगा। अगर आपको इसका आंसर आता है तो हर अगर सभी आंसर जितने भी क्वेश्चन का आपको आंसर आता है तो उसका कमेंट बॉक्स में आप जो है आंसर हमें बताते रहिएगा। तो दोस्तों इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी, यानी कि seventy eight point zero nine percent. अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है, गेहूं में पाया जाने वाला प्रोटीन कहलाता है। तो आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है जीन, ऑप्शन नंबर बी है ग्लूटीन, ऑप्शन नंबर सी है धुरीन, ऑप्शन नंबर डी है रिसिन। तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्लूटीन। गेहूं में पाए जाने वाले प्रोटीन को कहते हैं ग्लूटीन। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सिक्स है, छह पत्ती सिक्स रॉ वाले जौ का वनस्पतिक नाम क्या है? आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है Hordeum vulgare, option number B है Hordeum irregulare, option number C है Hordeum distichon, option number D है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे?
तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि होर्डियम एरुगुलर। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवन है, लघु धान मिरोर मिलेट फसल जो सूखा प्रतिरोधी है उसे कहते हैं। तो यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए कोदो, ऑप्शन नंबर बी रागी, ऑप्शन नंबर सी काकून, ऑप्शन नंबर डी सावा। तो आपका करेक्ट आंसर क्या होगा दोस्तों यहाँ पे? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का आपका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, यानी कि कोदो। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एट है, आलू के बीज में सुप्तावस्था को तोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं नेप्थेलिन एसिटिक एसिड या फिर option number B etheral, option number C thiourea, option number D indole acetic acid. आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर एट का जो ऑप्शन नंबर सी है करेक्ट हो जाएगा, थायोयूरिया। आलू के बीज में सुप्तावस्था को तोड़ने के लिए प्रयोग किया जाता है थायोयूरिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, सॉरी दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन है, सरसों की फसल के लिए उपयुक्त अंतरा सस्यन फसल है। तो इसमें आपके ऑप्शन दिए गए हैं आलू, ऑप्शन नंबर बी है जौ, ऑप्शन नंबर सी है गेहूं, ऑप्शन नंबर डी है चना। आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर डी है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि चना। सरसों की फसल के लिए उपयुक्त अंतरा सस्यन फसल है चना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पर, आलू की अगेती प्रजाति कटाई के लिए कितने दिनों में तैयार हो जाती है? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए हैं नब्बे से एक सौ दस दिन में, या फिर एक सौ दस से एक सौ तीस दिन में, या फिर सत्तर से नब्बे दिन में, या फिर एक सौ चालीस से एक सौ साठ दिन में। तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों? तो क्वेश्चन नंबर टेन का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी कि नब्बे से एक सौ दस दिन में। आलू की अगेती अगेती प्रजाति जो है कटाई के लिए नब्बे से एक सौ दस दिन में तैयार हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किस्म के जौ का उद्गम स्थल है। आपके ऑप्शन यहाँ पर दिए गए हैं Bharat, option number B US, option number C Ethiopia, option number D इनमें से कोई नहीं। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? तो इसमें दोस्तों आपका जो राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इथोपिया। तुड़ किस्म के जौ का उद्गम स्थल है इथोपिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे बारह है, आलू के बीज का प्रति हेक्टेयर बीज दर कितनी है? तो यहाँ पर आपके ऑप्शन दिए गए, ऑप्शन नंबर ए है एक से आठ कुंटल प्रति हेक्टेयर, आठ से पंद्रह कुंटल प्रति हेक्टेयर, पंद्रह से बीस कुंटल प्रति हेक्टेयर, या फिर बाईस से तीस कुंटल प्रति हेक्टेयर। तो आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? आलू के बीज की प्रति हेक्टेयर बीज दर क्या है? इसका दोस्तों राइट आंसर जो है यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि आठ से पंद्रह कुंटल प्रति हेक्टेयर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे तेरह है, इमर गेहूं का वनस्पतिक नाम क्या है? ऑप्शन आपके दिए गए हैं Triticum dicoccum, Triticum aestivum, Triticum durum या फिर टिटिकम मोनोकोकस। आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का ऑप्शन नंबर ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, टिटिकम डाइकोकम। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर दोस्तों चौदह है, गेहूं में चौड़ी पत्ती के खरपतवारों के नियंत्रण के लिए प्रयोग किए जाने वाला शाकनाशी है। आपके यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं दोस्तों, मेटस सल्फ्यूरान, आइसोप्रोट्यूरान, ऑप्शन नंबर सी है क्लोडीना कॉफ, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है फोनाक्सा प्रॉप। तो आपका दोस्तों यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर चौदह का? तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेटस सल्फ्यूरान। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे पंद्रह है, भारत में विश्व का कितना प्रतिशत भू संसाधन है? तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पे 2.4 परसेंट, ऑप्शन नंबर बी है 10 परसेंट, ऑप्शन नंबर सी है 11 परसेंट, ऑप्शन नंबर डी है 60 परसेंट। तो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे जो है क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि 2.4 परसेंट। भारत में सर्व विश्व का कितना परसेंट भू संसाधन है? तो 0.4 परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सोलह है, सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल किस फसल के अंतर्गत है? आपके ऑप्शन दिए गए हैं गेहूं, ऑप्शन नंबर बी है धान, ऑप्शन नंबर सी है मक्का, ऑप्शन नंबर डी है ज्वार। सर्वाधिक सिंचित क्षेत्रफल किस फसल के अंतर्गत है? तो आपका इसमें करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? तो क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर ए आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि गेहूं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सत्रह है, गेहूं की फसल का आपत्तिजनक खरपतवार है। आपके ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है गेहूं सा, ऑप्शन नंबर बी है प्याजी, ऑप्शन नंबर सी है जंगली जाई, ऑप्शन नंबर डी है हिरनखुरी। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि हिरनखुरी। गेहूं की फसल का आपत्तिजनक खरपतवार है हिरनखुरी, ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है, आलू में कंद बनने हेतु आदर्श तापक्रम चाहिए। तो आपके ऑप्शन दिए गए यहाँ पे, ऑप्शन नंबर ए है चौदह अंश सेल्सियस, ऑप्शन नंबर बी है अठारह अंश सेल्सियस, ऑप्शन नंबर सी है इक्कीस अंश सेल्सियस, ऑप्शन नंबर डी दिया गया है चौंतीस अंश सेल्सियस।
तो क्वेश्चन नंबर अठारह का ऑप्शन नंबर बी का जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि अठारह अंश सेल्सियस। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, चने के दाने में प्रोटीन पाया जाता है। चनों के दानों में जो है प्रोटीन की कितनी मात्रा, कितने परसेंट मात्रा पाई जाती है? तो आपके ऑप्शन दिए गए हैं बीस परसेंट, ऑप्शन नंबर बी है इक्कीस point one percent, option number C है बाईस point five percent, option number D है पच्चीस परसेंट। तो आपका करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, यानी कि इक्कीस पॉइंट वन परसेंट। चने के दानों में प्रोटीन पाया जाता है इक्कीस पॉइंट वन परसेंट। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, चने की प्रमुख व्याधि है। ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन नंबर ए है उकटा, ऑप्शन नंबर बी है झुलसा, ऑप्शन नंबर सी है powdery mildew, option number D है ए बी दोनों। तो आपके यहाँ पे करेक्ट आंसर जो है वो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, यानी कि ए बी दोनों, उकटा और झुलसा। चने की प्रमुख व्याधि रोग जो हैं उकटा और झुलसा, दोनों आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो दोस्तों आज की क्लास में बस इतने ही क्वेश्चन, और उम्मीद करता हूँ आज की क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगी तो क्लास को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगली क्लास में।